जम्मु कश्मीर के डोड़ा जिले में सुरक्षा बलो ने एक आतंगवादी को ग्रिफतार किया है वहीं अधिकारियों ने बताया कि इलाके में आतंगी के छिपे होने के सुराख मिले थे इसके बाद सेना और जम्मु कश्मीर पुलिस ने सैयुक्त अभियान चलाया आपरिशन में डोड़ा शहर के बाहरी लाके से आतंगवादी को ग्रिफतार कर लिया गया इस आतंग के पास से एक चीनी पिस्टॉल, दो मैगजीन, चौदर लाइफ कॉर्टेस और एक मोबाइल पोन बरामत हुआ है पलाल मामले की जांच जारी है